बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय वाला नारा है सत्यमेव जेते हमारे वेद वाके में यह कहा है कि जो कुछ करना है समस्टी के भले के लिए करीगे। कि स्ब्यदान Jest 주고 जैसे हमरे सामने और जैसे आप ने हमारे से पूचा हिंदु qued unin requête रगाते हैं कि आत्म्रक्षी स्थ्ट्रीन करते हैं हमारी मजबूरी और हम होना पड़ेगा और हम पुद्रों अब ज्यादा होंगे आगे जाएं invert क्या विचार है किस प्रकार मुफ औक कि भारत के प्रति का उनका हिंदूत के प्रति रवय cat और नेपाल के शी जो पहले हुआ करती थी जो फूर्व की सरकारे थी जैसे कॉंगरसादी की सरकारे थी उस समय ये बहुत बड़ा माध्यम था एक रोडवे था एक डर्रा था जहां से गूर्सपेट करवाई जाती थी अब अब सभी धानिक करीचे से लेकिन जो आज हमने महसूस किया कि बहुत स्ट्रिटनस थी हमारे जो फोगी भाई और जो जो भी दाईतों पर खड़े थे अपने बहुत अच्छे से चेकिंग वेकिंग कर रहे थे अपने कारे को बड़ी करम निष्ठा से कर रहे थे हमें बड़ा हर्श हुआ कि आप वो बात नहीं है कि भारत वाला जो नेपाल का रास्ता है खुला रास्ता है कोई भी कुछ भी ले आए घुश पैट करा दे और चुप चाप से कुछ भी करता जाए ऐसा हमें नहीं लगाई हां पर जो हमारी हमने जो विश्लेशन किया देखा लोगों से मिले उन्होंने कहा कि पहले के मुस्ताबिक अब जो जब से बीज भावनाव को भारत के शेतर में भी बल मिला है और साथ साथ में जो गुर्पूर की साइड में और जो बॉर्डर एरिया लगते हैं नेपाल की नेपाल में मुखेता परिवर्तन तभी आएगा जब जन्मानस सच में मुखर होकर एक बड़ा आंधोलन करेगा तब महां राज और वो अफगानिस्तान बनेगा या तालिमान बनेगा तो सचेत हो जाएं हो ना हो कि हमें किताबे सिर भी रपके भाग ना हो हमें बहन बीटीया छोड़ के भाग हो अपनी देश से उसके लिए वह में कुछ चीज़ें को नजर अंदाज करके भी बीजेपी सत्ता और साश को वापस लाना हो तो हम आपसे यह आकरे करेंगे कि गेर्वा और केसर यह रंग आपसे यह आज मांग रहा है हम भिक्षा मांग रहे हैं देश धरम की कि आप बीजे पी को सबल करिए ताकि देश और धरम की